आज हम बनाने जा रहे हैं हरे प्याज का पराठा, जो कि बिल्कुल भी गीला नहीं होगा और बहुत ही आसानी से बन जाएगा। और उसी के साथ मैं बनाने जा रहा हूँ एक ऐसा रायता जो आपकी बालों की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए मिलके बनाते हैं शानदार सी रेसिपी। हमने लिया है यहाँ पे आधा किलो हरा प्याज। हरा प्याज का जो वाइट पार्ट है इसको अलग कर देते हैं। सबसे पहले दोनों को काटने का तरीका अलग-अलग होगा, इसलिए मैं अलग कर रहा हूँ। इसको अच्छी तरह से वॉश कर लेना, क्योंकि इनके बीच में बहुत सारी मिट्टी फंसी रहती है, तो इसको अच्छी तरह से पानी में डुबोकर ही वॉश किया जाता है, वरना मिट्टी कई बार रह जाती है। अब ये ग्रीन पार्ट है, इसको हम चॉप कर लेंगे इस तरह से बारीक। नाइफ़ को बिल्कुल पास में रखिए, अपनी उंगली के पास में, इस तरह से, और इस तरह चलाते जाइए। उंगली आपकी ऐसे नहीं होनी चाहिए, ऐसे रही तो कट सकती है, ऐसे रहेगी तो कभी नहीं कटेगी। और टच कीजिए इसके ऊपर वाला हिस्सा, हल्का सा टच होएगा तो उंगली कभी नहीं कटेगी, चाहे आंख बंद करके भी काट सकते हो आप। और ये देखिए कितना फाइन हमने हरा प्याज यहाँ पे काट लिया है। अब बारी आती है इसके वाइट पार्ट के काटने की। सबसे पहले वन बाई टू किया इसको, इसको भी फाइन करना है इस तरह से। स्टफिंग बनाने से पहले हम आटा गूंद लेंगे, क्योंकि स्टफिंग बनाते ही उसको यूज़ करना है। ये रहा दो कप गेहूं का आटा, और गेहूं के आटे में डाल रहा हूं मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच बेसन, बारीक वाला बेसन। बहुत अच्छा टेस्ट आता है, कुरकुरापन आता है, ज़रूर ट्राई करें। और हल्का सा गया नमक। सभी ड्राई चीज़ों को पहले तो मिक्स कर लेते हैं यहाँ पे। और इसका जो आटा लगेगा वो नरम लगेगा। आटा हमने गूंद लिया है, लेकिन इसको रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। कम से कम पंद्रह से बीस मिनट का रेस्ट देते हैं। डो को लगभग पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं यहाँ पे। तो चलिए इसको मुलायम कर लेते हैं। हल्का सा तेल डाल के, लगभग एक बड़ा चम्मच मैंने तेल डाल दिया है यहाँ पे, और इसको बढ़िया सा गूंद लेंगे हम। कम से कम दो से तीन मिनट इसको अच्छी तरह से गूंदा है। और अब देखिए जंप मार रहा है, बहुत ही बढ़िया मुलायम हो चुका है। अब तैयार करते हैं हम स्टफिंग। पराठे का एक मसाला तैयार करते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, इससे ज़्यादा ना डालें वरना कड़वापन आता है। दो छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च, एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया क्रश किया हुआ, और थोड़ा सा मैं जीरा भी ऐड कर रहा हूँ यहाँ पे, आधी छोटी चम्मच। ये गया नाम का गरम मसाला, ये गया नमक, और हल्का सा चटपटा करने के लिए चाट मसाला। अगर चाट मसाला ना हो तो भुना हुआ जीरा और अमचूर पाउडर का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह मैं यहाँ पे मिक्स कर दूंगा। तो ये जो मसाला बन गया, ये एक साथ नहीं डालना है। अगर आप एक साथ डालेंगे तो पानी छोड़ देगा। हमको डालना है थोड़ा-थोड़ा करके। जिस हिसाब से प्याज है उस हिसाब से हमको ये मसाला ऐड करना होगा, इस बात का ध्यान रखना है हमको। अब सारी सब्जियों को पहले मैं मिक्स कर देता हूँ। ये हरा प्याज, वाइट प्याज, इन दोनों को आपस में मिक्स कर देते हैं पहले तो। ये गया धनिया श्रद्धा अनुसार, और दो इंच अदरक का टुकड़ा चॉप किया हुआ। आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं इसको। दो हरी मिर्च, ये सारी जो सब्जियां हैं ना वो मैंने इसके अंदर मिक्स कर ली है, लेकिन मसाला अभी तक मैंने नहीं मिलाया है। कभी भी प्याज का आप पराठा बनाते हो, चाहे नॉर्मल प्याज का भी पराठा बना रहे हो, इसी तरह से बनाइए आप। मसाले कभी ऐड मत कीजिए, हैंड टू हैंड मसाले ऐड किए जाते हैं। अब आपको पराठे बनाने हैं एक या दो, दो पराठे के हिसाब से वेजिटेबल डाल देते हैं और ये जो मसाला था ये अब ऐड कर देंगे इसके अंदर। इसको मिक्स किया और फटाफट से इसको स्टफिंग कर लिया, क्योंकि ये पानी छोड़ देता है। आप पाँच या दस मिनट भी छोड़ देंगे तो पानी पानी हो जाएगा पूरा। मसाला नहीं है इसको हाथों से इस तरह से, बस चम्मच से इस तरह से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद में स्टफिंग कर लीजिए हाथों हाथ, रोकना नहीं है। तो चलिए स्टफिंग कर लेते हैं। अब आटे का पेड़ा तोड़ लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा और उसको हल्का सा बेल लेंगे हम। जो स्टफिंग है उसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, लेकिन जैसे इसको दबाएंगे वो दब जाएगा और उसका वॉल्यूम कम हो जाएगा, इसीलिए इसको थोड़ा सा बड़ा बेला जाता है। और ये रहा हमारा प्याज का मिक्सर। अंगूठे से दबाया और जो इसके साइड्स हैं उनको ऊपर ला के इस तरह गोल घुमा दिया इसको। हल्का सा फ्लावर अगर ज़्यादा लग रहा है इसको हटा दिया यहाँ पे। हाथों से इस तरह से पहले दबा दीजिए, इससे क्या होगा, स्टफिंग चारों तरफ से फैल जाएगी और जो एयर होगी ना इसके अंदर वो भी निकल जाएगी। इसको बेला जाता है हल्के हाथों से, वरना स्टफिंग बाहर की तरफ निकलने लग जाती है। फिर बेल दिया है, तवा हमारा गर्म, फटाफट से इसको सेक लेते हैं। यहाँ पे हमने एक आयरन का तवा लिया है। आजकल फैशन बन गया है नॉन स्टिक तवे का इस्तेमाल करना, लेकिन कोशिश करिए, रिकमेंड करूँगा हमेशा लोहे के तवे को। बहुत अच्छी रोटी बनती है, बहुत अच्छे पराठे इसमें बनते हैं, थोड़ा सा मोटा भी होता है ये, और आयरन के हमारे न्यूट्रिशन भी मिल जाती है इसमें। गैस की फ्लेम यहाँ पे मीडियम टू हाई है। एक तरफ से जब हल्का सा कलर आ जाए उसके बाद इसको टर्न कर दीजिए। ऑयल, बटर, घी जो भी आपको पसंद है, या फिर प्लेन भी आप इसको निकाल सकते हो, बाद में भी बटर का इस्तेमाल कर सकते हो। किनारियों को ज़रूर प्रेस करें, किनारियाँ कच्ची रह जाती मज़ा नहीं आता है। इसकी जो स्टफिंग है अंदर गीली गीली सी रहेगी, सॉफ्ट रहेगी, खाने में बहुत मज़ा आने वाला है इसको। चारों तरफ से बढ़िया सा ये फूल चुका है और कलर भी प्यारा आ चुका है। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं फटाफट से गर्मा गर्म। आज का रायता थोड़ा सा स्पेशल है। ये है फ्लैक्सीड जो कि भुने हुए हैं, अच्छी तरह से चटकाए हुए हैं लो फ्लेम पे। मैं लूँगा दो बड़े चम्मच यहाँ पे। इसमें होता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड जो कि हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है, ये डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। लेकिन इसको भून के खाना है, इस बात का ध्यान रखना, कच्चा मज़ा नहीं आता है। इसको दरदरा से हमने पीस लिया है। ये है एक कप दही। दही हल्का सा खट्टा चलेगा इसके अंदर, क्योंकि ये होता है प्रोबायोटिक, मतलब ओमेगा थ्री और प्रोबायोटिक दोनों मिलके आपके बालों के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। इसको आप ब्रेकफास्ट में, लंच में यूज़ कर सकते हैं, डिनर में अवॉइड करना है इसको। दही को हमने अच्छी तरह से फेंट लिया है यहाँ पे। तो सबसे पहले तो हम ये डालते हैं यहाँ पे फ्लैक्सीड जो भून के और पीस के हमने रखे हुए थे। इसमें गया थोड़ा सा धनिया श्रद्धानुसार, हल्का सा भुना हुआ ज़ीरा, ये गया थोड़ा सा काला नमक और थोड़ी सी काली मिर्च। तो ये रायता भी तैयार हो गया आपका और एक तरह की रेमेडी भी तैयार हो गई। इसको ट्राई करना, बहुत फ़ायदा मिलेगा आपको। और ये बहुत ही बेहतरीन पराठा तैयार हो चुका है। ये देखिए अंदर से किस तरह का मसाला है, मसाला देखिए आप पहले, स्टफिंग कितनी प्यारी लग रही है।
हल्का सा मॉइस्ट लग रहा है स्टफिंग के अंदर। इसको खाने में बहुत मज़ा आने वाला है। सॉफ्ट, अंदर से बहुत सॉफ्ट है। और ये रहा हमारा शानदार वाला रेमेडी या फिर रायता भी आप इसको बोल सकते हो। एंजॉय।